Nothing is permanent in this world except change. मतलब इस दुनिया में कोई भी चीज परमानेंट नहीं है, वो चेंज होती रहती है। ये बात बोली थी एंशिएंट ग्रीक, ग्रीक फिलोसफर हेराक्लाइटस ने, सोक्रेटिस से पहले के फिलोसफर थे। देखो वैसे देखें तो इनकी बात सच है। आपने कोई भी फील्ड उठा लीजिए, जैसे सीजन देख लीजिए, गर्मी के बाद सर्दी, पतझड़, बारिश, मानसून, सब सीजन बारी बारी सिर आते हैं, दिन के बाद रात आती है। इवन अर्थ सरफेस में भी चेंजेस आते हैं, सोइल का इरोजन होता है, वोल्केनिक इरप्शन होता है, पहाड़ बनते हैं, टूटते हैं, भूकंप आता है। सब जगह आप चेंज ही चेंज देखोगे। ह्यूमन पर्सनैलिटी में आप चेंज देखोगे। पहले हमारे विचार कुछ और थे, आज हमारे विचार कुछ और हैं, और पहले हमारी बॉडी अलग टाइप की थी, आज कई साल बीतने के बाद हमारी बॉडी अलग प्रकार से बिहेव करती है, बूढ़े हो रहे हैं हम। पहले कैसी टेक्नोलॉजी थी, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद क्या हुआ, आज तो एआई आ गया है। हर जगह आप चेंज ही चेंज देखोगे। बट देखो इनके आइडिया के अगेंस्ट ना कुछ फिलोसफर्स अलग बातें बोलते हैं, जैसे प्लेटो बोलते हैं, देखो बेशक हमें ऊपर ऊपर से चेंज दिखे, लेकिन आइडिया सेम रहता है। जैसे मान लीजिए चेयर है, चेयर की अलग-अलग फॉर्म आ जाएंगी। पहले चेयर सिंपल हुआ करती थी, आज के समय में अलग-अलग नई-नई टाइप की चेयर आ गई हैं। बट एक आइडिया कि हमें एक वस्तु चाहिए जिसके ऊपर हम बैठ सकें, वो आइडिया तो देखो पहले भी था और वो आइडिया आज भी है। यानी आइडिया नहीं मरता है, आइडिया चलता रहता है। दूसरा, ह्यूमन पर्सनैलिटी के कुछ गुण, जैसे कि देखो लव है, अपने पार्टनर से लव, परिवारजनों से लव है, ग्रीड है, लालच है। आप बताइए क्या ये इमोशंस चेंज हुए हैं? ये इमोशंस देखो पहले भी थे, आज भी हैं। तो ये कोट था, ये आप इस्तेमाल कर सकते हो आंसर राइटिंग पे, इस पे यूपीएससी क्वेश्चन भी पूछ सकती है। डेट आज की देखो 2 फरवरी 2024 है। कल हमने थोड़ा सा बजट रिलेटेड डिस्कशन की थी, थोड़ा सा आज करेंगे। कुछ और इश्यूज भी हैं बजट के अलावा, जैसे ईडी, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट से संबंधित, Student Stress से संबंधित। उसके बाद लास्ट में क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम देखो दो तीन आर्टिकल्स को कंबाइन करके ना बजट 2024 के बारे में थोड़ा सा एनालिसिस देख लेते हैं। आप जीएस पेपर 3 में ये जो टॉपिक है ना गवर्नमेंट बजटिंग, यहां से आर्टिकल्स को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले जैसा मैंने कल आपको बताया, ये जो बजट प्रेजेंट किया गया ना वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा, ये इंटरिम बजट था। इलेक्शन ईयर में इंटरिम बजट प्रेजेंट किया जाता है। ये एक प्रकार से वोट ऑन अकाउंट होता है कि जब तक नई सरकार नहीं चुनी जाती है, खर्चा तो देखो करना ही है, एक्सपेंडिचर तो चलता रहेगा ना सरकार का, तो जब तक नई सरकार नहीं आ जाती है तब तक एक्सपेंडिचर का अप्रूवल प्राप्त करने के लिए होता है ये इंटरिम बजट।
बट देखो, जैसा किसी भी देश की डेमोक्रेसी में होता है, आमतौर पे सरकारें जो हैं वो परंपराओं को इग्नोर करते हैं और इलेक्शन ईयर में भी धुआंधार घोषणाएं की जाती हैं कि हम आपको चांद ला के दे देंगे, हम आपके लिए ये कर रहे हैं, बहुत ज्यादा पॉपुलिज्म वाली स्कीम्स चलाई जाती हैं। जैसे पिछली बार 2019 में इलेक्शन ईयर था और इलेक्शन ईयर में जो इंटरिम बजट प्रेजेंट किया गया ना, तो उस समय उस समय के बजट में एक स्कीम लॉन्च की गई थी, आपको शायद याद हो तो, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम। मतलब किसानों को एक साल में छह हजार रुपए डायरेक्टली उनके बैंक में डाले जाएंगे और दो दो हजार की तीन इंस्टॉलमेंट्स के थ्रू। ये तो देखो डायरेक्टली बिल्कुल वोटर्स को ब्राइब देने के समान था ये scheme, PM Kisan scheme. Even state governments भी इलेक्शन ईयर में बहुत घोषणाएं करती हैं क्योंकि उनको लगता है कि अभी तो कैसे ना कैसे करके इलेक्शन जीता जाए, जनता को खुश करके, अगर इकोनॉमी क्राइसिस में आएगी तो भी इलेक्शन जीतने के बाद हम संभाल लेंगे। आमतौर पर यह सोच होती है विभिन्न सरकारों की। लेकिन देखो इस बार ये जो बजट प्रेजेंट किया गया है ना, इस बजट में ऐसी स्कीम्स नहीं देखने को मिली हैं। पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का यह बोलना है शायद रूलिंग पार्टी जो है वो कॉन्फिडेंट है इलेक्शंस को जीतने को लेके, इसी वजह से उन्होंने पॉपुलिस्ट स्कीम्स नहीं अनाउंस की हैं इस बार के इंटरिम बजट में। लेकिन पिछली बार 2019 के इलेक्शन से पहले शायद वो अनसर्टेन थे अपनी विक्ट्री को लेके, तब उन्होंने बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च की। इवन इनकम टैक्स स्लैब्स भी काफी लिबरल कर दी ताकि मिडिल क्लास को कम टैक्स देना पड़े। लेकिन इस बार टैक्स में भी कोई छूट नहीं दी गई है रूलिंग पार्टी के द्वारा, मतलब सरकार के द्वारा। राइटर कहते हैं ये जो बजट प्रेजेंट किया गया ना, ये देखो एक प्रकार से ना सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेटरी रिपोर्ट कार्ड था, मतलब अपनी तारीफ करते हुए ये पूरा रिपोर्ट कार्ड था। वित्त मंत्री बार बार ये कहती हैं हमने 10 सालों में ये किया, हमने पिछले 10 सालों में इतना लाभ पहुंचाया जनता को, इतने लोगों को गरीबी से बाहर निकाला। वित्त मंत्री ये भी कहती हैं जब हम सत्ता में आए थे तो बहुत सारे चैलेंजेस थे हमारे सामने, लेकिन हमने इकोनॉमी में स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लिए जिससे इकोनॉमिक ग्रोथ रेट तेज हुई, हमने जनता के हित में प्रोग्राम्स और स्कीम्स लॉन्च की और हमने अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की एम्प्लॉयमेंट की, एंटरप्रेन्योरशिप की, और इन सब चीज़ों से इकोनॉमी की सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई। इसके बाद राइटर कहते हैं देखो ये वित्त मंत्री का कॉन्फिडेंस है या फिर ओवर कॉन्फिडेंस है वो तो आने वाले समय में ही पता लगेगा इलेक्शन रिजल्ट्स के बाद। लेकिन उन्होंने बल्कि ये भी बोला कि हम देखो जुलाई में फुल फ्लेज बजट प्रेजेंट करेंगे और उस बजट में जुलाई में इलेक्शन जीतने के बाद जो बजट प्रेजेंट किया जाएगा उसमें दो हज़ार सैंतालीस तक भारत कैसे डेवलप कंट्री बनेगा उसका पूरा रोड मैप प्रेजेंट किया जाएगा जुलाई वाले बजट में।
इसके बाद देखो हम एक पर्टिकुलर सेक्टर की बात कर लेते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर की। अभी जो बजट प्रेजेंट किया गया, ये क्या एग्रीकल्चर सेक्टर को स्ट्रेस से ऊपर लेके आता है, स्ट्रेस से उबारता है या नहीं उबारता है, वो हम देख लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये दिया जाता है, पिछले कुछ सालों में एग्रीकल्चर प्राइसेस में डाउनवर्ड पुल देखने को मिल रहा है। मतलब देखो जो एग्रीकल्चर क्रॉप्स है ना, फॉर एग्जांपल ओनियन, टोमेटो, इनके दाम उतना तेजी से नहीं बढ़ रहे हैं जितना तेजी से बढ़ने चाहिए। अब आप बोलोगे सर कंज्यूमर्स के लिए तो फायदा है। बिल्कुल, देखो कंज्यूमर्स के लिए फायदा है, लेकिन किसानों के लिए नुकसान है। एग्रीकल्चर प्राइसेस जो है ना, अगर वो बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा मामूली मामूली बढ़ेंगे, दूसरी तरफ एग्रीकल्चर इनपुट्स महंगी हो रही हैं, फॉर एग्जांपल फर्टिलाइजर्स वगैरह, तो फिर किसानों की इनकम नहीं बढ़ेगी ना। किसानों की इनकम नहीं बढ़ेगी तो फिर रूरल एरियाज में डिमांड कैसे पैदा होगी, रूरल इकोनॉमी तो क्राइसिस में आ जाएगी, समझे। तो राइटर कहते हैं जहां देखो एग्रीकल्चर प्राइसेस में या तो स्टेगनेशन देखने को मिल रहा है, ठहराव देखने को मिल रहा है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में। कायदे से सरकार को कोशिश करनी चाहिए थी कि एमएसपी इंक्रीज कर दिया जाए फसलों पे, बट ऐसा कोई अनाउंसमेंट इस बजट में नहीं हुआ। सरकार कहती है हमने फसलों का एमएसपी काफी ज्यादा इंक्रीज किया है, बट राइटर कहते हैं 2003-4 से लेके 2012-13 के बीच में जो एवरेज इंक्रीज था एमएसपी में वो 8-9% पर एनम का था, लेकिन 2013-14 से लेके 2023-24 के बीच एमएसपी में जो इंक्रीज है वो एवरेज के तौर पे 5% का है। नेक्स्ट पॉइंट, सरकार की तरफ से ना एक वादा किया गया था कि हम किसानों की इनकम को डबल कर देंगे 2015 से लेके 2022 के बीच में। बट देखो अगर आपने महसूस किया हो, ये जो स्लोगन है किसानों की इनकम को डबल करने वाला, ये तो पब्लिक डिस्कोर्स से गायब हो गया। मतलब आज के समय में इसकी कोई बात नहीं की जाती, सरकार से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते कि क्या हुआ जो आपने वादा किया था किसानों की इनकम को डबल करने का, आप कर पाए नहीं कर पाए, नहीं कर पाए तो बताइए कहां चूक गए, क्या आप फर्दर स्टेप्स ले रहे हो किसानों की इनकम को डबल करने के लिए? नहीं, कुछ भी नहीं। राइटर तो ये कहते हैं एग्रीकल्चर हाउस होल्ड्स, मतलब वो घर जो खेती करते हैं उनकी जो रियल इनकम है ना खेती से, वो बल्कि गिर गई 2012-13 से लेकर 2018-19 के बीच में कितनी गिर गई? बाय 1.4%। और इनकम क्यों गिरी? ना सिर्फ देखो इसलिए जो मैंने आपको बताया कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के दाम नहीं बढ़े, बल्कि इसलिए भी क्योंकि इनपुट के दाम तो बढ़ गए ना, जैसे फर्टिलाइजर इत्यादि, सीड्स के दाम बढ़ गए और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के दाम नहीं बढ़े, तो जाहिर तौर पे फिर किसानों को थोड़ा लॉस होगा, उनकी इनकम गिरेगी फिर तो।
चौथा पॉइंट, 2011-12 से लेके 2018-19 के बीच में ग्रामीण इलाकों में जो अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोजगारी है, वो बढ़ी है। रूरल मैन के लिए अनएम्प्लॉयमेंट रेट 1.7% से बढ़ के 5.6% हो गया और रूरल वुमेन के लिए ये राइज यानी अनएम्प्लॉयमेंट रेट का बढ़ना 1.7% से लेके 3.5%। रूरल अनएम्प्लॉयमेंट, ये बात सच है, 2018-19 के बाद में कम हुई है, लेकिन देखो कम होने के बावजूद रूरल एम्प्लॉयमेंट रेट अभी भी 2011-12 के लेवल से तो ज्यादा ही है। राइटर ये भी कहते हैं, देखो रूरल एरियाज में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम हुई है ना 2018-19 के बाद, वो भी इसलिए हुई है क्योंकि बहुत सारे वर्कर्स जो अनएम्प्लॉयड थे उन्होंने एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करना स्टार्ट कर दिया। ये देखो, crowding of agriculture sector by unemployed workers, मतलब पहले जो नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करते थे रूरल एरिया में, उन्होंने एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करना स्टार्ट कर दिया। बट देखो एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करने के बावजूद ऐसा तो है नहीं कि एग्रीकल्चर सेक्टर में प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी क्योंकि अब ज़्यादा वर्कर्स काम करने लगे हैं। नहीं, एक अनएम्प्लॉयमेंट होता है, आपने नाम सुना हो तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में क्या होता है, मान लीजिए तीन वर्कर काम कर रहे हैं तो प्रोडक्टिविटी एक हेक्टेयर में पचास क्विंटल की है, पांच वर्कर्स काम कर रहे हैं तो भी एक हेक्टेयर में बावन क्विंटल हम फूड ग्रेन पैदा कर रहे हैं, तो कोई खास इंप्रूवमेंट नहीं हुआ ना दो वर्कर्स के ऐड होने से भी। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ज्यादा नहीं है जो दो वर्कर्स ऐड हुए हैं, समझे? मतलब कि देखो तीन वर्कर्स से काम चल जाता है खेत में, उसके बाद आप चार लगाओ, पांच लगाओ, छह लगाओ, सात लगाओ, आठ लगाओ, नौ लगाओ, क्या कोई फायदा होगा? नहीं होगा। जब तीन से काम चल रहा है तो नौ लगा रहे हो, तो वो बाकी जो वर्कर्स आप एक्स्ट्रा लगा रहे हो ना, वो उनकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है। वो मतलब वो काम कर रहे हैं लेकिन प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ रही है। नेक्स्ट पॉइंट में ये कहा जाता है, देखो रूरल इंडिया में ना रियल वेजेस 2016-17 के बाद बढ़े ही नहीं हैं, इवन बल्कि कम हुए हैं, गिरे हैं 2020-21 के बाद। और उसका रीजन ये है, जैसा हमने पिछले पॉइंट में डिस्कस किया, रूरल एरियाज में एग्रीकल्चर सेक्टर में ना क्राउडिंग हो गई है वर्कर्स की, मतलब जितनी जरूरत है उससे ज्यादा वर्कर्स काम कर रहे हैं, तो मतलब अब लेबर ज्यादा अवेलेबल है। और डिमांड एंड सप्लाई लगाइए, अगर देखो लेबर ज्यादा अवेलेबल होगी तो उसके दाम कम हो जाएंगे। वही हो रहा है रूरल इंडिया में, रियल वेजेस नहीं बढ़ रही हैं। लास्ट पॉइंट ये है, देखो एग्रीकल्चर में ना पब्लिक इन्वेस्टमेंट यानी सरकार की तरफ से इन्वेस्टमेंट खास करके एग्रीकल्चर रिसर्च में नहीं बढ़ी है पिछले कुछ दशकों में। अब इसका परिणाम ये निकला है, अगर देखो पब्लिक इन्वेस्टमेंट are and D में या फिर एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने में खर्च की जाती है ना, तो इसका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट पड़ता है एग्रीकल्चर सेक्टर की ग्रोथ में।
जैसे आपने कोई कैनल बनवा दी, इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया करवा दिया, तो इसका इंपैक्ट लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेगा, प्रोडक्टिविटी इंप्रूव हो जाएगी फसलों की। बट सरकार कम खर्चा कर रही है, पब्लिक इन्वेस्टमेंट बहुत कम कर रही है एग्रीकल्चर में। जो लोन्स हैं वो भी देखो बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स को और एग्री बिजनेस फर्म्स को ज़्यादा दिए जाते हैं और छोटे किसानों को कम दिए जाते हैं। इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, फिर भी सरकार थोड़ा ना बढ़िया पिक्चर प्रेजेंट कर रही है कि हाँ सब कुछ बढ़िया चल रहा है। और 2011-12 से लेके 2022-23 के बीच में जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हुई है। लेकिन राइटर कहते हैं आप ये देखिए 2011-12 से लेके 2022-23 के बीच में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंक्रीज हुई है बाय 2.7% एनुअली, लेकिन उससे पहले वाले 10 सालों में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंक्रीज हुई थी बाय 3.1% एनुअली। बजट जो अभी प्रेजेंट किया गया इंटरिम बजट, इससे कॉन्फिडेंस नहीं आता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर की जो सिचुएशन है वो इंप्रूव होगी। बहुत सारी चीज़ों को सरकार ने सब्सिडी देना कम कर दिया है, जैसे फर्टिलाइजर सब्सिडीज हैं, 2023-24 में प्रोविजन किया गया 1.9 लाख करोड़ की सब्सिडी का, लेकिन इस बार 2024-25 के लिए 1.6 लाख करोड़ की सब्सिडी का प्रोविजन है। फूड सब्सिडीज जो दी गई 2023-24 में 2.1 लाख करोड़, 2024-25 में 2 लाख करोड़। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इसके लिए एलोकेशन 2023-24 में हुआ 17,000 करोड़, 2024-25 में 12,000 करोड़। मनरेगा के लिए स्पेंडिंग 2022-23 में हुई 90,000 करोड़ की और 2024-25 में कितनी, 86,000 करोड़ की। इसके बाद राइटर बोलते हैं देखो पीएम किसान स्कीम जो 2019 में सरकार के द्वारा लॉन्च की गई थी, अब देखो 2019 में इस स्कीम में 6,000 रुपये किसानों को दिए जाते थे, आज भी 6,000 दिए जाते हैं, लेकिन महंगाई तो बढ़ गई ना उसके बाद। अब या तो आप पैसे बढ़ाते या महंगाई कंट्रोल करते, ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो मतलब 6,000 की जो वैल्यू थी 2019 में, आज 6,000 की वो वैल्यू नहीं है। तो इसलिए पीएम किसान स्कीम में पैसा ट्रांसफर ज़्यादा करना चाहिए था हम, 6,000 के बजाय 9,000, ऐसा देखो राइटर का मानना है। राइटर ये भी कहते हैं फिशरी सेक्टर में ब्लू रेवोल्यूशन की बात की जाती है, लेकिन ब्लू रेवोल्यूशन के लिए बजटरी एलोकेशन कितना है, सिर्फ 134 करोड़ ज़्यादा एलोकेट किए गए हैं ब्लू रेवोल्यूशन के लिए। ब्लू रेवोल्यूशन मतलब focused development of fisheries sector. इसके अलावा department of animal husbandry and dairying के लिए कितना बजट एलोकेशन इंक्रीज किया गया, जस्ट बाय 193 करोड़ 2023-24 से लेकर 2024-25 के बीच में। देखो एक चीज मैं आपको बता दूं, मतलब इवन एडमिनिस्ट्रेशन में भी मुझे रहते हुए काफी साल हो गए, डेटा जो है ना डेटा को ना कैसे भी मैनिपुलेट किया जा सकता है। डेटा चाहे तो सरकार मैनिपुलेट करके हमें सिर्फ अच्छी अच्छी पिक्चर दिखा सकती है कि देखो सब अच्छा अच्छा हो रहा है, और अपोजिशन चाहे तो डेटा मैनिपुलेट करके ना वो भी हमें दिखा सकता है कि देखो सब खराब ही खराब हो रहा है। ये मैंने समझा, मतलब टीचिंग के साथ साथ जैसा आपको पता है एडमिनिस्ट्रेशन भी मैं संभालता हूँ, तो मैंने यही सीखा है डेटा तो देखो कैसे भी मैनिपुलेट किया जा सकता है, पक्ष में दिखाने के लिए भी, नेगेटिव दिखाने के लिए भी। जो एक बात बोली जाती है ना कि डेटा कभी झूठ नहीं बोलता, डेटा झूठ नहीं बोलता, लेकिन आधा डेटा झूठ बोलता है। आपने आधा डेटा छुपाया, आधा डेटा दिखा दिया, तो उससे तस्वीर कुछ अलग सामने आएगी। दूसरा, डेटा कौन सा है, इस पे भी क्वेश्चंस उठते हैं, कौन सा डेटा आप दिखा रहे हो, कौन सा छुपा रहे हो, जो डेटा आप दिखा रहे हो वो कितना ऑथेंटिक है, वो डेटा कितना बड़ा है, सैंपल साइज कितना बड़ा है, समझे। जैसे मैं टीम से पूछता रहता हूँ कितने बच्चों ने टेस्ट दिया, कितनी अटेंडेंस रही क्लासेस में, तो ये सारा डेटा एनालाइज करना पड़ता है, किस बैच में कितनी अटेंडेंस रही और कम रही तो क्यों रही, क्या रीज़न है, कौन से टीचर के पढ़ाने के दौरान कितनी अटेंडेंस रही, बच्चों ने टेस्ट देना क्यों कम किया, क्या रीज़न है, कमेंट्स निकवा-, निकालना। लेकिन कई बार ना डेटा के बिल्कुल डिटेल में जब जाते हैं ना, तब जाके रियल पिक्चर समझ में आती है। तो देखो ये हमने बजट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लिया, अब कुछ दूसरे आर्टिकल्स भी डिस्कस कर लेते हैं। ईडी से संबंधित आर्टिकल है, आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो ये चीज़ तो हमने ना पिछले काफ़ी समय से देखी है। ईडी यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट का ये कहना है, जब हम अपोजिशन रूल्ड स्टेट्स में जाते हैं इन्वेस्टिगेशन करने के लिए तो स्टेट गवर्नमेंट बिल्कुल सहयोग नहीं करती हमारे साथ में, डिटेल्स शेयर नहीं की जाती हैं। जबकि अपोजिशन का ये कहना है सरकार ईडी का यूज़ कर रही है। ईडी ने जो मुकदमे दर्ज किए हैं 95% देखो वो अपोजिशन के लीडर्स के अगेंस्ट दर्ज किए हैं। तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा देखो पूरे भारत में ना एक मैकेनिज्म होना चाहिए जिसमें बेस्ट प्रैक्टिसेस अपनाई जाएं और ईडी और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में जो डिस्प्यूट पैदा हो जाता है ना, जिससे मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन रिलेटेड केसेस में इम्पार्शियल क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन नहीं हो पाती। क्यों नहीं हो पाती इम्पार्शियल क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन? क्योंकि ईडी और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में डिस्प्यूट हो गया। स्टेट गवर्नमेंट का कहना है कि ईडी अपोजिशन के लीडर्स को तंग कर रहा है, ईडी का कहना है कि स्टेट गवर्नमेंट हमें सहयोग नहीं कर। अभी हाल ही में ईडी के द्वारा झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री, मतलब उस समय मुख्यमंत्री थे हेमंत सोरेन, उनको गिरफ्तार किया गया, बाद में उन्होंने रिजाइन दे दिया।
ऑलमोस्ट हर एक राज्य में आप देखोगे कि अपोजिशन के जो लीडर्स हैं उनके खिलाफ मामले चल रहे हैं ईडी में, ईडी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। एक्सपर्ट्स देखो ये कहते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अपोजिशन लीडर्स ने करप्शन नहीं किया, हो सकता है कि उन्होंने करप्शन किया हो और इसकी जांच ईडी को करनी है, लेकिन इस चीज से हैरानी होती है कि बेयरली रूलिंग पार्टी के किसी लीडर के खिलाफ मामला दर्ज किया जाता है। ऑलमोस्ट ना के बराबर केसेस हैं रूलिंग पार्टी के लीडर्स के अगेंस्ट या फिर उन पार्टी के लीडर्स के अगेंस्ट जो बीजेपी के साथ अभी अलायंस में हैं। अगर देखो ईडी की बात करें, 1956 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था ताकि मनी लॉन्ड्रिंग संबंधित जो केसेस हैं उनको इन्वेस्टिगेट किया जा सके। पावर मिलती है ईडी को prevention of money laundering act 2002, इसके अलावा fugitive economic offenders act, foreign exchange management act और फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, इन सभी एक्ट से पावर मिलती है इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट को। नोडल मिनिस्ट्री है ministry of finance, headquarter New Delhi में है। पावर देखो ईडी के पास में ना बहुत ज्यादा है, कई एस्पेक्ट्स में ना ईडी के पास में सीबीआई और इवन स्टेट पुलिस से भी ज्यादा पावर्स हैं। जैसे देखो ईडी के सामने स्टेटमेंट दी जाती है ना, वो कोर्ट में एडमिसिबल है एज ए एविडेंस, जो कि पुलिस के सामने स्टेटमेंट दी जाती है वो कोर्ट में एज ए एविडेंस मान्य नहीं होती। पीएमएलए एक्ट 2002 के तहत जो ऑफेंस होते हैं ना वो नॉन बेलेबल हैं, और प्रूफ करने का कि मैं इनोसेंट हूं, ये, ये जो बर्डन होता है ना ये अक्यूज्ड के ऊपर होता है। क्रिटिक्स कहते हैं इतनी ज्यादा पावर्स दी गई हैं ईडी को, तो इसलिए इन पावर्स का ना बहुत ज्यादा मिसयूज किया जाता है ईडी के द्वारा। ट्रांसपेरेंसी नहीं है बिल्कुल भी, कैसे ईडी फंक्शन करती है, कौन सा केस उठाया जाता है, क्यों उठाया जाता है, ज्यादातर केसेस अपोजिशन लीडर्स के अगेंस्ट क्यों उठाए जाते हैं, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं, कोई क्राइटेरिया नहीं, कोई पैरामीटर नहीं। जैसे पुलिस जब एफआईआर दर्ज करती है ना तो वो दिखाना पड़ता है एक्यूज्ड को, दूसरी पार्टी को कि देखो ये एफआईआर हमने दर्ज की है। लेकिन किसी केस की जांच करने के लिए ईडी जो रिपोर्ट फाइल करती है ना, ईसीआईआर रिपोर्ट, जो एफआईआर के इक्विवेलेंट है, इसे भी एक इंटरनल डॉक्यूमेंट माना जाता है और एक्यूज्ड को नहीं दिया जाता है। तो मतलब ट्रांसपेरेंसी पे काफी सारे क्वेश्चंस उठते हैं। तो अब थोड़ा सिस्टमेटिक ढंग से चैलेंजेस की बात कर लेते हैं ईडी से संबंधित। सबसे पहला है misuse of power. Unrestricted authority का इस्तेमाल किया जाता है ईडी के द्वारा पॉलिटिशियंस और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को कई बार प्रोसिक्यूट करने के लिए, और इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट की परमिशन भी नहीं ली जाती। शुरुआत में देखो ईडी फोकस करती थी drug trafficking related money laundering पर, बट आज के समय में तो ईडी बिल्कुल माइनर ऑफेंसेस में भी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर देती है अगर केस अपोजिशन के पॉलिटिशियन से जुड़ा हो तो। इसी से क्रिटिसिज्म निकल के आता है।
नेक्स्ट पॉइंट, फंक्शनल ओपेसिटी। जैसे पहले में मैंने आपको बताया कि पर्टिकुलर केस क्यों उठाया गया है, किसकी रिकमेंडेशन पे उठाया गया है, सिर्फ अपोजिशन लीडर्स के केसेस क्यों उठाए गए हैं, इसको लेके कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। Next point, lower conviction rate. Conviction rate ED के केसेस में बहुत कम है। 2005 से लेकर 2013-14 के बीच में तो कोई कन्विक्शन हुआ ही नहीं, और 2014-15 से लेकर 2021-22 के बीच 888 केसेस में सिर्फ 23 केसेस में कन्विक्शन हुआ है। नेक्स्ट, ईडी के इंडिपेंडेंस पे आरोप लगते हैं कि ईडी जो है वो रूलिंग पार्टी एक टूल के तौर पे काम करती है, इंटरफेरेंस है ईडी की फंक्शनिंग में। फिर देखो रिसोर्स कंस्ट्रेंट्स की बात आती है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट जो है वो काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड बजट के साथ ऑपरेट करती है, इसकी वजह से केसेस को इन्वेस्टिगेट करने की जो कैपेसिटी है उतनी मजबूत नहीं है ईडी की। फिर उसके बाद है ईडी को कोऑपरेशन नहीं मिलता स्टेट पुलिस से और सीबीआई से या फिर दूसरी एजेंसीज से, कोऑपरेशन संबंधित चैलेंजेस हैं। लास्ट में देखो वे फॉरवर्ड में ये कहा जाता है, सबसे पहले तो ना इस एजेंसी को बचाया जाए, इस एजेंसी का मिसयूज नहीं होना चाहिए, इस एजेंसी के अंदर इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। ये एजेंसी एक रूलिंग पार्टी का, चाहे किसी भी पार्टी की सरकार हो, उसका एक टूल बन के ना रह जाए। फिर तो देखो इवन सही जो केसेस होंगे ना तब भी एक्शन लिया जाएगा ईडी के द्वारा, तब भी शक की निगाहों से देखा जाएगा। ये वही बात हो जाएगी, वो शेर आया शेर आया, जो चरवाहा है वो झूठ बोलता है कि शेर आ गया शेर आ गया, बाद में असल में शेर आ जाता है। तो उसी प्रकार से ईडी जिस प्रकार से सिर्फ अपोजिशन के लीडर्स के अगेंस्ट एक्शन लेती है ना, तो कई बार सही भी एक्शन लेगी तो भी उसे शक की निगाहों से देखा जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, जो इन्वेस्टिगेशन ईडी के द्वारा की जाती है ना, वो देखो एक पुनिटिव एक्शन बन के ना रह जाए। मतलब अरेस्ट करने में तो ईडी देखो जल्दबाजी दिखाती है, लेकिन उसके बाद केस धीरे धीरे चलता है जानबूझ के, फिर ईडी फिर तुरंत तुरंत ट्रायल नहीं चलवाती है। लेकिन मान लीजिए ऐसा हो जाए, ईडी ने जल्दबाजी में किसी को अरेस्ट कर लिया, बाद में केस धीरे धीरे चला और फिर वो बरी हो गया, तो फिर उस पर्सन के लिए तो दिक्कत है ना। तो इसलिए ईडी पहली तो बात अरेस्ट करने में जल्दबाजी ना दिखाए। अपोजिशन पार्टी सुप्रीम कोर्ट के पास गई थी, सुप्रीम कोर्ट को बोला कि ईडी के लिए आप गाइडलाइंस जारी करो, जैसे कि देखो ईडी ना किसी एक्यूज्ड को तभी गिरफ्तार करे या तो उसके विदेश भाग जाने का खतरा है, या फिर ऐसा रिस्क है कि वो विटनेस को डरा धमका सकता है या सकती है, या तीसरे नंबर पे कि वो एविडेंस के साथ में छेड़छाड़ कर सकता है या कर सकती है। ये तीन रिस्क हैं तभी ईडी किसी एक्यूज्ड को गिरफ्तार करे, अदरवाइज नहीं। और अगर देखो कोई केस में इन्वेस्टिगेशन करती है ना ईडी, तो ये भी इंश्योर करे कि टाइमली ट्रायल पूरा हो उस केस का और कन्विक्शन भी जल्दी से जल्दी हो, समझे। लास्ट में कंक्लूजन में ये बोला जाता है, देखो जो लीडिंग इन्वेस्टिगेटिव इंस्टीट्यूशंस है ना हमारे देश में, उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी इंटीग्रिटी तो अंडर स्क्रूटनी है, मतलब उनकी इंटीग्रिटी पर क्वेश्चंस खड़े हो रहे हैं। देखो, अगर हमें करप्शन के अगेंस्ट लड़ाई लड़नी है ना, तो ये इंश्योर करना जरूरी है हमारे देश में जो ये इन्वेस्टिगेशन इंस्टीट्यूशंस हैं वो देखो पॉलिटिक्स से थोड़े परे हों, पॉलिटिकल यूज ना हो इन इंस्टीट्यूशंस का। सुप्रीम कोर्ट की जो इंटरवेंशन है ना ईडी और स्टेट के बीच में कन्फ्लिक्ट्स में, और सुप्रीम कोर्ट का ये कहना कि एक प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए ताकि ईडी और स्टेट के बीच में, स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में जो डिस्प्यूट आती है वो ना आए और ऐसा ना लगे कि ईडी जो है वो पॉलिटिकल वेंडेटा के चलते, मतलब राजनीतिक प्रतिशोध के चलते, रिवेंज लेने के चलते कार्रवाई कर रही है अपोजिशन लीडर्स के अगेंस्ट, और एक्चुअल में उनका मकसद करप्शन करना, करप्शन के केसेस में इन्वेस्टिगेशन करना नहीं है। तो ये परसेप्शन नहीं बननी चाहिए और इसके लिए पूरे इंडिया में एक प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए जिसके तहत स्टेट गवर्नमेंट और ईडी के बीच में कोऑपरेशन हो। तो सुप्रीम कोर्ट का ये सही समय पे सही इंटरवेंशन है। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, Student Stress से संबंधित है। देखो ये सामने आपको जो नोट दिख रहा है ना, ये कोटा की एक लड़की ने लिखा जिसने हाल ही में सुसाइड कर लिया। आप इस नोट को पढ़ोगे ना, मम्मी पापा मैं जेई नहीं कर सकती इसलिए मैं सुसाइड कर रही हूँ, मैं लूज़र हूँ, मैं सबसे बेकार बेटी हूँ, सॉरी मम्मी पापा, यही लास्ट ऑप्शन है। इस सुसाइड नोट में ना आपको एक चीज देखने को मिलेगी, क्या है? गिल्ट। गिल्ट देखने को मिल रहा है उस बच्ची में कि मैं जेई नहीं कर पा रही हूं इसके लिए सॉरी, और मैं जेई नहीं कर पाई इसलिए मैं सबसे खराब डॉटर हूं। ये गिल्ट कहां से आया बच्ची में कि जेई नहीं कर पा रही हूं इसलिए मैं सबसे खराब बेटी हूं, यही मेरे पास लास्ट ऑप्शन है, मैं सुसाइड कर रही हूं। देखो ये गिल्ट आया उस बच्ची में शायद पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन से, समाज की एक्सपेक्टेशन से कि जेई नहीं किया तो बस कुछ नहीं जिंदगी में, यही सब कुछ है। वहीं से ये गिल्ट निकल के आता है और वहीं से बच्चे ये एक्सट्रीम स्टेप्स लेते हैं। कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश झांसी के एक न्यूज़ दिल को झकझोर करने वाली, यूपीएससी एस्पायरेंट तीन चार अटेम्प्ट दिए, नहीं क्लियर हुआ, उसके बाद डिप्रेशन में चला गया बच्चा, अपने आप को आग लगाई और तीसरे फ्लोर से कूद गया। ये कोटा वाली खबर तो देखो उस दिन सामने आई जहां जब एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी ने स्टूडेंट्स के साथ बोर्ड एग्जाम को लेके एनुअल इंटरेक्शन की, जिसमें उन्होंने कहा कि आपको अपने आप से कॉम्पीट करना है, ना कि साथी स्टूडेंट्स के साथ में। प्रधानमंत्री मोदी ने पेरेंट्स से भी ये आह्वान किया कि बच्चों का जो परफॉर्मेंस कार्ड है ना, वो आपका विजिटिंग कार्ड नहीं होना चाहिए। अक्सर ये देखा जाता है कि पेरेंट्स दूसरे बच्चों के पेरेंट्स से आपस में बात करते हैं बच्चे को लेके, आपके बच्चे के मार्क्स कितने आए, मेरे बच्चे के मार्क्स इतने हैं, मेरे बच्चे की स्कूल में परफॉर्मेंस ऐसी है। एक कंपटीशन सा पैदा हो गया है। इससे देखो बच्चा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड फील करता है परफॉर्म करने के लिए। लेकिन कई बार ये भी नहीं देखा जाता कि बच्चा किस में करियर बनाना चाहता है, क्या जिसमें पेरेंट्स बोल रहे हैं क्या उसका वो एप्टीट्यूड है या नहीं है। मैं मानता हूं कई बार पेरेंट्स फोर्स नहीं करते बच्चों को, लेकिन फोर्स नहीं करते तो वो एक्सपेक्टेशन इतनी लगा लेते हैं बच्चों से कि बच्चा खुद ब खुद गिल्ट में आ जाता है कि मेरे पेरेंट्स मुझे फोर्स तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो देखो इनडायरेक्टली फोर्स कर रहे होते हैं कि ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लगा के। शर्म शर्म में बच्चा पेरेंट्स, भाई लगता है कि पेरेंट्स ये चाहते हैं मैं ये करूं, तो उनकी इज्जत रखने के लिए, उनका सम्मान करने के लिए तो खुद फिर वो उस फील्ड में लग जाता है जिसमें उसका दिल नहीं मानता। बाद में वो उस फील्ड में ना घुटने लगता है। और समाज को तो देखो इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। एक रेस चल रही है, एक रैट रेस, चूहों की रेस, मतलब जिसने जेई या नीट क्लियर किया वो आगे, जिसने नहीं क्लियर किया वो पीछे। यकीन मानिए जिंदगी देखो बहुत बड़ी है, और ये जो एग्ज़ाम है ना, चाहे यूपीएससी का एग्ज़ाम है चाहे जेई नीट का एग्ज़ाम है, वो लाइफ में एक छोटी सी इंपॉर्टेंस रखते हैं, और जितनी इंपॉर्टेंस रखते हैं सिर्फ उतनी देनी चाहिए। कभी भी ना इन एग्ज़ाम को अपनी लाइफ नहीं बनाना चाहिए। मोटिवेशन में अक्सर ये बोल दिया जाता है अब तो यूपीएससी ही ज़िंदगी है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। लेकिन देखो ज़िंदगी बहुत बड़ी है, ज़िंदगी इतनी बड़ी है तो यूपीएससी सिर्फ इतना है। ऐसा नहीं है कि जिन्होंने यूपीएससी क्लियर किया वही खुश हैं, वही उन्होंने ज़िंदगी में सब कुछ पाया, बाकियों ने कुछ नहीं पाया, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे तो इतने सारे दोस्त स्टूडेंट्स हैं, मैं बोलूँगा तो कुछ बिगनर जो हैं वो डिमोटिवेट हो जाएं, लेकिन मैं बोलता नहीं हूं, लेकिन आपको बता दूं इवन जो क्लियर करते हैं ना उनको एक्सपोजर तो लाइफ में बहुत मिलता है, बट ऐसा नहीं है कि वो बहुत ही ज़्यादा खुश या सेटिस्फाई हैं। क्लियर करने के बाद में थोड़े दिनों की खुशी रहती है, फिर लाइफ नॉर्मल हो जाती है और फिर आते हैं चैलेंजेस, फिर आते हैं नए दुखड़े। इसलिए हम जहां भी हैं अपना बेस्ट देना चाहिए। और खुशी तो देखो हमेशा इंटरनल होती है। अगर आपको एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा मिल गया तो आप खुश हो, आपने एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा लगा ली लेकिन वो नहीं मिला तो आप दुखी हो। तो खुश रहना आपके हाथ में है, आप कितनी एक्सपेक्टेशंस लगाते हो किसी चीज़ से।
यूपीएससी की मैं बात करूं, जिस हिसाब से सीट्स लिमिटेड है ना, हजार सीट्स हैं, तो उस हिसाब से देखो दो या तीन साल के बाद में प्लान बी हमेशा रेडी होना चाहिए। अगर एक साल में तैयारी हो गई बढ़िया ढंग से तो पहला अटेम्प्ट जबरदस्त दिया जाए और जबरदस्त तैयारी करने के बाद फिर प्लान बी को भी अपनाया जाए, हमेशा यही लाइन होनी चाहिए। इसके बाद आर्टिकल में यह कहा जाता है, देखो एग्जामिनेशन सिस्टम ना बहुत डिमांडिंग है हमारे देश में। सरकार काफ़ी तरह के रिफॉर्म्स लेके आई है, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को सरकार ने गाइडलाइंस भी जारी की हैं, बट स्टूडेंट्स में स्ट्रेस, एंजाइटी, सुसाइड्स, ये चीज़ रुकने का नाम नहीं ले रही है। और इसमें एक चीज़ दोषी जो मैंने आपको बताया, पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशंस भी हैं, हर एक इंडिविजुअल की देखो लिमिटेशन होती है, बट फेलियर का जो डर है ना वो स्टूडेंट्स में एंजाइटी लेके आता है। बट देखो पेरेंट्स, टीचर्स, सरकार यंग पर्सन्स में ना इन मेंटल हेल्थ चैलेंजेस को नहीं रिकॉग्नाइज कर पाती और इसी का नतीजा होता है कि एक आंकड़ा है पंद्रह से तीस की एज ग्रुप के जो लोग हैं ना उनमें डेथ का सबसे बड़ा रीजन है सुसाइड। लेकिन ये नेशनल कॉन्शियसनेस में नहीं आता, इस पे समाज इंट्रोस्पेक्शन नहीं करता। इवन देखो मेंटल हेल्थ को तो आज भी एक स्टिग्मा सा माना जाता है। मैं एक सेशन लेने गया मेंटल हेल्थ से संबंधित, कुछ स्टूडेंट्स हंस रहे थे, दे आर लाइक आ क्या ही है, बकवास ही कर रहे हैं, कुछ नहीं होता मेंटल हेल्थ। देखो जिस पे बीतती है ना उसको पता लगता है। जो मेंटल हेल्थ चैलेंज फेस करता है उसको कभी भी कमज़ोर नहीं मानना चाहिए। और अब जिसको जरूरत नहीं है अपने आप को बहादुर मानना कि मैं तो स्ट्रांग हूँ, ये मुझे नहीं फर्क पड़ता, जिनको मेंटल हेल्थ चाहिए वो तो कमज़ोर लोग हैं, ये स्टिग्मा ही सबसे बुरी चीज़ है, स्टिग्मा अटैच करना। कोटा कोचिंग इंडस्ट्री बारह हज़ार करोड़ की है, यूपीएससी कोचिंग इंडस्ट्री पता नहीं कितने करोड़ की है, लेकिन स्टूडेंट वेलफेयर जो है प्रायोरिटी में लो पर है। देखो यूपीएससी एस्पायरेंट्स तो फिर भी मेच्योर हो जाते हैं, यूपीएससी एस्पायरेंट्स के अलग तरह के चैलेंजेस हैं क्योंकि साइकिल बहुत बड़ा हो जाता है, कई बार जॉब नहीं होती तो अलग तरह की एंजाइटी टेंशन होती है। और जो ये जेई नीट वाले स्टूडेंट्स हैं वो अलग तरह के मेंटल हेल्थ चैलेंजेस फेस करते हैं। पिछले साल भी कोटा में बहुत सारे सुसाइड्स हुए। कोटा के सुसाइड्स सुर्खियां बनाते हैं, न्यूज़पेपर्स में खबरें आती हैं, लेकिन देखो दूसरी जगहों पर ऐसी घटनाएं होती रहती हैं, वो शायद अखबारों में कम छपती हैं। तो ये एक ऐसा इशू है जिसको देखो हमेशा टीचर्स को संज्ञान में लेना चाहिए और स्टूडेंट्स को भी खुल के टीचर से बात करनी चाहिए, मेंटर से बात करनी चाहिए। तो ये पूरा इशू हमने डिस्कस किया Student Stress से संबंधित। चलते हैं आगे। ये क्वेश्चन देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करना है। आज एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर। 2021 में यूपीएससी ने ये क्वेश्चन पूछा था और ये क्वेश्चन प्री का 2014 से है, 2014 के प्री से। इसमें यूपीएससी ने पूछा था with reference to union budget कौन सा नॉन प्लान एक्सपेंडिचर के अंतर्गत आता है।
तो ये देखो चार चीज़ें हैं, आपको बतानी है कौन सी नॉन प्लान एक्सपेंडिचर में आती है। इस क्वेश्चन का सही आंसर था 3 1 2 3 4। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much.